विदेशों में अधिग्रहण के लिए भारतीय कंपनियां एक बार फिर से निवेश बढ़ाने लगी। इस साल अगस्त तक अधिग्रहण के लिए भारतीय कंपनियों ने विदेश में 7.6 अरब डॉलर का निवेश किया, जो 2018 के बाद सबसे अधिक वार्षिक निवेश है। 2021 में सिर्फ 7.4 अरब डॉलर के अधिग्रहण हुए थे। हालांकि 2010 में रिकॉर्ड था 29.1 अरब डॉलर का, तब बड़ा निवेश हुआ था। सर, ये जो निवेश है ये किन देशों में किया जा रहा है, किन सेक्टर्स में किया जा रहा है जो भारत से पूंजी प्रवाह बढ़ा है?
भारत से विदेशी निवेश है, भारत से आउट आउट बाउंड विदेशी निवेश, जिसको हम कहें कि भारत से निवेश का आउटफ्लो में फिर रिकवरी हमें दिखाई दी और भारत की कंपनियां तेज़ी के साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अधिग्रहण भी कर रही हैं और निवेश भी कर रही हैं। ये जो बदलती परिस्थितियां हैं अंतर्राष्ट्रीय बाजार में, कई जगह जहां मंदी है वहां अच्छी कीमतों में अधिग्रहण की संभावना बनती दिखाई दे रही। और यह आंकड़ा इसलिए महत्वपूर्ण है कि अब हम वापस भारत से विदेशी मुद्रा के बाहरी प्रवाह के लिए और कंपनियों के विस्तार की तरफ देख रहे हैं, जबकि हम आमतौर पर विदेशी निवेश की चर्चा शुभम भारत में आने वाले विदेशी निवेश के संदर्भ में ही करते हैं।
करते हैं।
भारत से जाने वाले विदेशी विदेशी निवेश को भी करीब से समझना जरूरी है। आंकड़े हमें ये बता रहे हैं कि जो भारत की आउटबाउंड डील्स हुई हैं सबसे ज़्यादा, उसमें सबसे ज़्यादा जो आउटबाउंड डील हुई है वो हेल्थ केयर सेक्टर में हुई, उनकी की संख्या सत्रह है और करीब तीन दशमलव पाँच अरब डॉलर का निवेश भारत से बाहर हेल्थ केयर सेक्टर में गया, जिसमें बायोकॉन की भी एक बड़ी डील थी। यानी भारत की दवा और हेल्थ केयर सेक्टर में लगी हुई कंपनियों ने अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कंपनियां खरीदी हैं, निवेश लिए है, हिस्सेदारी ली है। उसके बाद फिर दूसरा हिस्सा इंडस्ट्रियल टेक ओवर्स का है, ऐसे में करीब तेरह डील्स हुई हैं। हाई टेक्नोलॉजी सेक्टर में नंबर्स ऑफ डील्स बहुत ज़्यादा हुई हैं, तैंतालीस डील्स हुई हैं, पर वैल्यूएशन कम है, करीब एक दशमलव तीन अरब डॉलर के हैं। और उसके बाद तेरह अरब तेरह डील्स और करीब ज़ीरो पॉइंट टू बिलियन डॉलर के आसपास की डील्स कंज्यूमर ड्यूरेबल्स में हुई हैं। यूके की जगह अब यूएस में भारतीय कंपनियों का निवेश तेज़ी से बढ़ रहा है। अगर आप डेस्टिनेशन के हिसाब से देखें तो भारतीय कंपनियां यूके में आ, की जगह यूएस में आ, बड़ा निवेश कर रही हैं। जो आंकड़े हमारे पास हैं उसमें जो 53.5% ट्रांजैक्शंस 2022 में अभी तक हुए हैं, हैं वो केवल यूएस में निवेश के लिए हुए हैं। ये भारत से, से बाहर जाने वाले विदेशी निवेश की परिस्थिति है।